Hello friends, welcome to soumens tech. दोस्तों, गर्मी का टाइम आ गया है और आप लोग कूलर और tower fan खरीदने के लिए निकल पड़े होंगे। तो आप शायद कंफ्यूज हो जा रहे हो कि आपको कूलर खरीदना है या एक tower fan खरीदना है। तो आज मैं आपका ये दोनों कंफ्यूजन दूर करने वाला हूँ। जिनको tower fan का ज़रूरत है वो लोग tower fan खरीदिएगा, जिनको कूलर का ज़रूरत है वो कूलर खरीदिएगा। तो आपका ज़रूरत क्या है ये मैं आपको डिसाइड करने में मदद कर दूंगा। वीडियो के आखिर में आपको एकदम क्लियर हो जाएगा कि आपको कौन सा खरीदना है, एक tower fan और या एक कूलर। देखिए, कूलर बहुत टाइप के होते हैं, ये सिर्फ मैं एक डेमो सेट लगाया हूँ। आप किसी भी तरह के कूलर खरीद सकते हो, लेकिन बेसिक एक ही है। tower fan जो होता है इसमें सिर्फ नॉर्मल हवा निकलता है। देखिए दोस्तों, बहुत सारे जगह पे आपको बहुत सारा एडवर्टाइजमेंट दिखेगा कि tower fan से पूरा घर कूल कूल हो जा रहा है, लेकिन क्या सच में tower fan से पूरा घर कूल कूल हो जाता है? अगर सच में ये चीज़ आपको जानना है तो मेरा पिछला एक वीडियो है, इस इसमें क्लिक कीजिए तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि सचमुच क्या tower fan घर को ठंडा करता है। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि tower fan घर को ठंडा नहीं करता है। आपका घर का जो टेम्परेचर है वही टेम्परेचर रहेगा, सिर्फ tower fan थोड़ा पॉइंटेड हवा देता है। नॉर्मल जो आपका फ़ैन हवा देता है वो थोड़ा फैला हुआ होता है, लेकिन जो tower fan होता है उससे एकदम पॉइंटेड हवा सीधा आपके ऊपर पड़ता है, जिसके वजह से tower fan का हवा थोड़ा ठंडा लगता है। लेकिन tower fan का हवा वास्तव में उतना ठंडा नहीं होता है। दोपहर के टाइम में जो गर्म हवा बाहर से आता है, जो लू वाला हवा बाहर से आता है, उसको tower fan कभी भी ठंडा नहीं कर पाता है। लेकिन रात को जो ठंडा हवा बाहर रहता है, आप अगर विंडो के साइड में या दरवाजे के साइड में tower fan को लगा देते हो तो वो एकदम कूल हवा घर के अंदर फेंक देता है, जो चीज़ आपका कूलर में नहीं होता है। कूलर में दोपहर के टाइम में जो गर्म लू हवा बहता है तो उस हवा को कूलर ठंडा करके आपके घर में पहुंचा देता है। बहुत सारे लोग रात को कूलर चलाना पसंद नहीं करते हैं पानी देके, वो लोग ड्राई कूलर पसंद करते हैं रात के टाइम में, क्योंकि रात में कूलर का जो हवा है वो ठंडा हो जाता है ज़्यादा, जिसके वजह से कभी-कभी सर्दी लगने के चांसेस भी हो जाते हैं, क्योंकि कूलर में घर का जो मॉइस्चर है वो थोड़ा बढ़ जाता है। ऐसा बहुत सारे लोग प्रश्न करते हैं कि कूलर क्या पानी फेंकता है? नहीं दोस्तों, ये ऐसा चीज़ नहीं है कि आपके ऊपर पानी स्प्रे करेगा, लेकिन जब आप घर में कूलर चलाओगे तो आपका घर का जो वेदर है वो थोड़ा मॉइस्चर हो जाता है, क्योंकि इसमें आपका इवोपरेट है, इसमें पानी पीछे से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे यहाँ से ऊपर की तरफ उठता है और वो आपके घर में ही फैल जाता है, हवा के साथ भी थोड़ा नमी बन जाता है। देखिए दोस्तों, कूलर कहाँ काम करता है? कूलर एकदम ड्राई हीट में काम करता है, जहाँ आप बाहर निकलो तो एकदम लू लग जाता है, मान लो कि पूरा बदन एकदम जल जाता है, कोई पानी का नामो निशान नहीं रहता है, उस जगह पे कूलर अच्छा काम करता है। और जहाँ पे डैम्प वेदर रहता है, जहाँ थोड़ा भीगा भीगा रहता है, आप बाहर जाते हो पूरा पसीना पसीना हो जाते हो, उस जगह पे कूलर अच्छा काम नहीं करता है क्योंकि वहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा है। कूलर हमेशा जो ड्राई वेदर है उस जगह पे आपका अच्छा काम करेगा। अब कहाँ पे ड्राई वेदर है वो तो आपको देखना पड़ेगा। दोस्तों, क्या कूलर एसी की तरह ठंडा करता है? किसी किसी जगह पे, जैसे रेगिस्तान में एकदम जहाँ ड्राई वेदर रहता है वहाँ कूलर एसी की तरह भी काम करता है, लेकिन नॉर्मल जो सिटी ओरिएंटेड जगह है वहाँ पे कूलर आपका एसी की तरह काम नहीं करता है। कूलर एक बर्डन बन जाता है बा, बाद में आपको लगता है कि ये इसको कहाँ रखूँ, क्योंकि बहुत दिन कूलर यूज़ करने के बाद आप इसको किसी कोने में फेंक देते हो, उसके बाद आप एसी खरीद लेते हो। देखिए दोस्तों, कूलर में तो आपको पानी डालना ही पड़ेगा, इसमें थोड़ा कसरत आपको करना ही पड़ेगा। जो एसी होता है वो तो आप प्लग में ऑन कर दीजिए और वो आपके घर को चिल्ड कर देता है, लेकिन कूलर वैसा नहीं है। इसमें आपको थोड़ा बर्फ़ वाला पानी डालना पड़ता है, थोड़ा ठंडा पानी डालना पड़ता है, उसके बाद ही ये काम करता है और ये आपके घर को थोड़ा सा कूल बनाता है। अब आपको tower fan kharid na chahiye या कूलर खरीदना चाहिए? दोस्तों, अगर आप सिर्फ हवा खाना चाहते हो तो आप एक tower fan खरीदो। ये tower fan पहले एसी एक्सटेंडर के हिसाब से काम करता था। मान लो घर के किसी कोने में एसी का हवा ठीक से नहीं जा रहा है तो उस कोने में एक tower fan बैठाया जाता था जिससे कि उस कोने में हवा अच्छी तरह स्प्रेड करे, और वो tower fan थोड़ा हल्के किस्म का होता था। लेकिन अभी जो tower fan निकला है इसमें बहुत हाई स्पीड का ब्लोअर लगा रहता है और इससे लोग हवा भी खाते हैं। मान लो आप किसी शॉप में बैठे हो या ऐसे जगह पे बैठे हो जहां आप एक पंखा लेके नहीं बैठ सकते हो, उस जगह पे ये tower fan अच्छा है। पंखे का सब्सटीट्यूट है ये tower fan, लेकिन कूलर अलग चीज़ होता है। अब हर जगह पे आप कूलर भी यूज़ नहीं कर पाओगे। देखो, जहाँ पे आपका एक विंडो नहीं है या इसके पीछे एयर इनटेक करने का जगह नहीं है, उस जगह पे अगर आप घर के बीच में एक कूलर चला के बैठा दोगे तो वो कूलर आपका कोई काम में नहीं आएगा, तो वो भी आपका बेकार हुआ। कूलर को परफेक्ट एटमॉस्फेयर में आपको चलाना पड़ेगा जहां से ये अपना काम ठीक से कर पाए। देखिए, कूलर जो होता है ये सिर्फ हवा खाने का चीज़ नहीं होता है, क्योंकि इसका जो एयर वेंट होता है ये छोटा होता है और tower fan हवा खाने का चीज़ होता है, इसका एयर वेंट बहुत बड़ा होता है, इसमें बहुत बड़े जगह से हवा निकलता है। लेकिन कूलर में हर वक्त जो एयर वेंट होता है वो छोटा होता है, अगर बड़ा भी होता है तो उसका एक साइड से हवा निकलता है, क्योंकि ब्लोअर एक ही तरफ से हवा को धकेलता है। तो आपको अगर अपने घर को ठंडा करना हो तो उस जगह पे आपको एक कूलर खरीदना है, वहाँ tower fan की कोई काम का नहीं आएगा आपका। और अगर आपको सिर्फ और सिर्फ हवा ही खाना है तो आप एक tower fan ज़रूर खरीद सकते हो। दोस्तों, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कितना है? देखिए, जो tower fan और कूलर है दोनों का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन लगभग पास-पास है, क्योंकि इसमें सिर्फ एक पंप मोटर छोड़ के और कुछ एक्स्ट्रा नहीं है। इसमें भी ब्लोअर लगा हुआ है, इसमें भी आपका ब्लोअर लगा हुआ है, तो लगभग एक ही तरह का करंट दोनों में खींचता है। लेकिन इसमें आपका उतना ज़्यादा हवा नहीं होता है। देखिए, कूलर में अगर आपका tower fan जैसा उतना ज़ोर से हवा निकलेगा तो वो आपका घर में पानी छोड़ देगा। इसका हवा लिमिटेड है और इसमें बहुत हाई स्पीड का मोटर लगा रहता है, जिससे कि बहुत ज़ोर से आपके घर में हवा फेंकता है। तो अगर आपको सिर्फ हवा चाहिए तो आप एक tower fan ले लो, और अगर आपको हवा के साथ ठंडा भी चाहिए तो आप एक कूलर ले सकते हो। लेकिन अगर आपको ठंडे लगने की परेशानी होता है तो आप कभी भी कूलर की तरफ मत जाओ, क्योंकि कूलर का हवा बहुत देर तक बॉडी पे लगने के बाद आपको थोड़ा सर्दी खांसी हो सकता है। दोस्तों, क्या इस वीडियो से आपका जो परेशानी था वो हल हुआ? अगर नहीं हुआ तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप आपका जो सवाल है वो हमसे पूछ सकते हो, मैं आपका सवालों का जवाब ज़रूर दूंगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ।